हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो आर यूट्यूब चैनल मैथेमेटिकल पाट शाला फ्रेंट्स इस दी क्वेशन नूम्बर 2.8 ऑफ न्वेचे में एमसी 2016 एक्जाम फ्रेंट्स इस क्वेशन में हमें वैल्यू एवल्यूट करनी है है इंटीग्रेशन 025 और आपको इंटीग्रेंट दिया हुआ है मैक्जिमम ऑफ एक्स इसक्वाइर एंड 6x-8 dx तो इसको हम कैसे एवेल्यूट करेंगे सबसे पहले हम ग्राफ बनाएंगे ठीक है तो आप ग्राफ बनाओ यह आपकी वैल्यू जीरो और सबसे पहले आप 6x-8 तो x-square-6x-8 बराबर 0 आप यहां से find out कर सकते होगी x की value 2 आएगी और x की value 4 आएगी तो जब आप x को 2 रखोगे और जब आप x को 4 रखोगे तब आपको x-square और 6x-8 equal मिलने वाले है ठीक है तो x-square का ग्राफ कैसा होता है देखो ऐसा होता है ठीक है अब 6x-8 इसक और इसकी value 2 और 4 पर x-square के equal होगी तो 2 यह रहा मेरा और 4 का रहा यह रहा तो 2 और 4 पर equal है और 5 पर आप देख सकते हो यह कितना होगा 25 और यह होगा 30 minus का 8 यानि कि यह आजाएगा 22 तो 5 पर आप देख सकते हो कि आपका जो x-square है वो greater आ रहा है और यह वाली जो value है वो आ 25 पर यह आगया मेरा x-square की value 25 तो 22 इससे थोड़ा सा नीचे होगा तो जो मेरा 6x-8 है उसका graph देखो कुछ ऐसा बनेगा ठीक है इसका graph कुछ ऐसा आपको दिखेगा तो यानि कि अब यहां से हमें clear हो रहा है कि जो हमारा reason है 0 से लेकर 2 आला 0 से लेकर 2 में कौन बढ़ा है x square ठीक है और 2 से लेकर 4 में कौन बढ़ा है 6x-8 यह हमने graphically देखा और फिर 4 से लेकर 5 में कौन बढ़ा है x-square ठीक है तो अब मैं इसको तीन पार्ट में break करूंगा 0 से लेकर 2 और 2 से लेकर 4 और 4 से लेकर 5 तो 0 से लेकर 2 में हमने देखा कि x square आपका maximum आ रहा है तो यह सब सब graphically बहुत ही अच्छे से visualize कर पाओगे तो मैं recommend करूंगा कि ऐसे questions में आपको graph बनाने चाहिए तो 0 से लेकर 2 में मुझे क्या integrate करना है x-square और 2 से लेकर 4 में क्या integrate करना है यह वाला 6x-8 ठीक है और 4 से लेकर 5 में क्या integrate करना है x-square ठीक है dx आप लिख लेना आगे अब friends बस इस question में आपको maximum देखना आना चाहिए तो graphically तो हम बहुत easily देख सकते हैं कौन सा maximum है देखो कि 0 से लेकर 2 में x-square का graph उपर बन रहा है इसलिए यह maximum है ठीक है अब यह तो बहुत easily आप integrate कर पाओगे इसका integration क्या होगा x-cubes by 3 और limits of integration 0 से लेकर 2 plus 6x का integration 6x square by 2 minus 8x limits of integration 2 से लेकर 4 plus इसका integration x-cubes by 3 और limits of integration 4 से लेकर 5 friends जब आप limit of integration लगा दोगे तो आपको जो values मिलेंगी यहाँ पर मिलेगा 8 by 3 और यहाँ पर आपको मिलेगा friends 20 और यहाँ पर आपको मिलेगा friends यहाँ पर 61 by 3 और जब आप इन तीनों को add up करोगे तो आपको जो answer मिलेगा वो 43 मिल जाएगा तो हमारा जो 2.8 question है उसका answer है 43 थैंक यू friends